गेम के टॉप पे बैठा, जिसके भी बस की वो आके पकड़ ले।
ਮੇਰੇ ਗੈਪ ਵਿੱਚ ਕਈ ਜੋ ਸਟਾਰ ਬਣ ਗਏ, ਜੱਟ ਹੁਣ ਵੀ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲੋਂ ਟੌਪ ਤੇ ਖੜਾ ਏ।
रुक लेके आ रहा हूँ, गुड बॉय भी लेके आ रहे ले बहुत जल्द लाला।
So guys welcome back to the video. तो जैसे कि आप सबको पता ही है कि गॉन गर्ल सॉन्ग में इशो बॉय badshah ने हनी पाजी को बेमतलब का पोक किया था, जिसके बाद फिर कूले कूले और kalaastar सॉन्ग आने के बाद सारी की सारी पब्लिक ने जियान भाई को इतना गंदा पेला कि ये अपनी पूरी लाइफ याद रखने वाला है। चाहे आप इसके लास्ट दो गानों पे डिसलाइक्स की बात करो, चाहे आप इंस्टाग्राम पे कमेंट्स में गालियां खाने की बात करो, या फिर लाइव शो की बात करो जहाँ पे ऑडियंस honey singh honey singh चिल्ला रही थी। यही नहीं, पिछले महीने emiway bantai ने स्टिल नंबर वन में एकदम साफ हिंट दिया था कि वो badshah के ऊपर एक डिस लाने वाले हैं। फिर क्या कुछ दिनों के अंदर जियान भाई ने भी एक पोस्टर ड्रॉप कर दिया जिससे साफ साफ लग रहा था कि वो इस गाने में yo yo honey singh और emiway bantai को डिस करने वाले हैं। लेकिन फिर अचानक से गुड बॉय सॉन्ग का टीजर ड्रॉप होता है जिसके म्यूजिक में yo yo honey singh का नाम होता है, और ये टीजर आते ही yo yo honey singh का इस गाने में नाम देखते ही जियान भाई अपने जवाब सॉन्ग को पोस्टपोन कर देते हैं। सो असली स्कैम यहीं से स्टार्ट होता है, क्योंकि गुड बॉय सॉन्ग के अंदर कोई डिस नहीं होता है, यहाँ तक कि कोई शॉर्ट्स भी नहीं होते। लेकिन dheeth सॉन्ग में हनी पाजी badshah के ऊपर एक दो शॉर्ट्स लेते हैं। खैर इसके बाद आज थोड़ी देर पहले इश्चो बॉय badshah का जवाब सॉन्ग भी ड्रॉप हो जाता है और इधर भी एक बहुत बड़ा स्कैम हो जाता है। मतलब गुड बॉय सॉन्ग की तरह जवाब सॉन्ग भी कोई डिस ट्रैक नहीं निकला।
क्या बात कर रहे हैं?
सो, इसके पीछे का रीजन जहां तक मुझे लग रहा है वो ये है कि emiway bantai ने गुड बॉय सॉन्ग में badshah के ऊपर शॉर्ट्स वाली लाइंस को हटा दिया था, जिसके बाद फिर badshah ने भी जवाब सॉन्ग को चेंज कर दिया। भाई को शायद ये चीज पता चल चुकी थी कि अगर इसने इस वक्त honey singh या फिर एमिवे को डिस कर दिया तो ये पक्का रोड पे आने वाला है। इसीलिए भाई ने सोचा कि क्यों ना एक रोता हुआ गाना बना देता हूँ ताकि थोड़ी सिंपैथी मिल जाए, क्योंकि पिछले दो तीन महीनों से तो ये हर रोज दबा के गालियां खा रहा है। मतलब पहले दूसरे आर्टिस्ट को बेमतलब का पोक करो, फिर जब पब्लिक तुम्हारी असली औकात दिखा दे तो तुम फिर सॉन्ग में आके रोते हुए सिंपैथी लो।
वाह क्या गांडू है।
सो यही है इशो बॉय badshah की रियलिटी। इसके गाने पे पूरे तीन घंटे बाद भी एक लाख व्यूज कंप्लीट नहीं हो रहे हैं। खैर क्योंकि अब दोनों ही तरफ से कोई डिस नहीं आया तो असली सवाल ये है कि क्या yo yo honey singh versus Badshah and Badshah versus Emiway over हो चुका है। सो देखो यार, इन तीनों से तो अब कोई भी डिस आने वाला नहीं है। हनी पाजी के मैनेजर ने तो ऑलरेडी ये चीज बोल दी है कि dheeth सॉन्ग के अंदर वो सारे जवाब दे दिए हैं। मतलब अब चाहे badshah कुछ भी करे हनी पाजी कोई रिप्लाई नहीं देंगे। लेकिन हाँ, badshah ने अगर फ्यूचर में कोई भी उंगली की तो सारी की सारी ऑडियंस इसको फिर से पेलने वाली है। खैर आपका इस मैटर पे क्या सोचना है मुझे कमेंट्स में जरूर बताना। बाकी dheeth सॉन्ग को सुनते रहो, यहाँ तक आए हो तो लाइक का बटन दबा के जाना। मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.